और एमपी में कृषि क्षेत्र में आज एक नया रिकॉर्ड बना है। कृषि मंत्री Kamal Patel ने जानकारी दी कि एक दिन में करीब 50 लाख किसानों को करीब 8 हजार करोड़ की राशि दी गई है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। उन्होंने ये भी कहा कि किसी भी किसान को अब मुआवजा राशि के तौर पर एक हजार से कम की राशि नहीं दी जाएगी। वहीं Kamal Patel ने कर्ज माफी के मुद्दे पर कांग्रेस निशाने पर यहां कांग्रेस को निशाने पर लेते हुए कहा कि कांग्रेस ने इस मसले पर झूठ बोला है।
कृषि मंत्री Kamal Patel जी हमारे साथ हैं। सर, आज बड़ी सौगात किसानों को 8000 करोड़ से ज़्यादा की राशि उनके खातों में ट्रांसफ़र की गई।
देखिए, आज़ाद भारत में फसल बीमा योजना किसानों को एक सुरक्षा कवच है। कांग्रेस ने 60 साल राज किया, लेकिन किसानों के लिए फसल बीमा योजना लेकर नहीं आई। आज बैतूल से माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक क्लिक बटन दबाकर मध्य प्रदेश के उनपचास लाख पिचासी हजार चौबीस किसानों के खातों में सात हजार छः सौ अठारह करोड़ बावन लाख बाईस रुपए जमा किए। ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है।
कई बार हम देखते थे कि कम राशि किसानों के खातों में जाती थी, किसी के में 100, किसी के में 200, लेकिन अब आप लोगों ने तय किया है कि एक निश्चित राशि ही खाते में जाएगी, उससे कम नहीं जाएगी।
देखिए देखिए, मैं पहले किसान हूँ, बाद में मंत्री हूँ। शिवराज सिंह चौहान पहले किसान हैं, बाद में मंत्री, मुख्यमंत्री हैं। इसलिए हमने किसानों की ये तकलीफें, एक इसमें टेक्निकल त्रुटि है। क्या होता है कि किसान का किसी का बीमा होता है, अब एक, एक, एक एकड़ ज़मीन है, आधा एकड़ में उसने फसल बोई, उसका बीमा करा लिया और उसमें भी उसने उसके नाम पे प्लाट हो गए, चार भाई हैं चारों के हिस्से में, तो उसके हिसाब से बीमा कम आता है। और इसलिए हमने निर्णय लिया कि हम एक हज़ार से नीचे किसी को नहीं देंगे। और मैक्सिमम ये देखिए, हरदा का ये किसान है, ये आज हमने दिया है श्री हरि, इनको मिला है पाँच लाख सैंतालीस हज़ार एक सौ चालीस रुपये तिरपन पैसे। ये देखिए।
कांग्रेस लगातार आरोप लगा रही है कि जो राशि आपने बीमा की दी है वो 20-21 की है, 22 वाली आप कब देंगे? काफ़ी लेट मिल रही है राशि।
नहीं नहीं, देखिए, पहले तो मैं कांग्रेस के नेताओं को और कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष माननीय कमलनाथ जी से प्रश्न करना चाहता हूँ, कांग्रेसियों से पूछता हूँ, राहुल गांधी जी से पूछता हूँ कि आपने 2018 के चुनाव में घोषणा पत्र तो इसलिए नहीं जारी किया क्योंकि तुम्हारी घोषणाएं कभी पूरी नहीं हुई, विश्वास उठ गया, इसलिए आपने वचन दिया था कि रघुकुल रीत सदा चली जाए, प्राण जाए पर वचन न जाए। ये देश के लोग मानते हैं और इसलिए वचन पत्र दिया था कि सरकार बनने के 10 दिन के अंदर 2 लाख का कर्जा माफ कर देंगे, नहीं तो मुख्यमंत्री बदल देंगे। और इसी डर में कमलनाथ जी ने आते से पहली बार वल्लभ भवन में गए और एक घंटे के अंदर उन्होंने जो साइन किया पहला कि 31 मार्च 2018 तक के दो लाख तक के किसानों के कर्जे सारे माफ किए जाते हैं। दस्तखत कमलनाथ, जब दो लाख के दस्तखत कर दिए तो फिर कर्जा माफ क्यों नहीं हुआ, क्यों नहीं किया? और इसलिए धोखा दिया चार सौ बीसी की।
तो ये थे कृषि मंत्री Kamal Patel जी, जिनका कहना है कि वो एक किसान के बेटे हैं और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी किसान के बेटे हैं। यही कारण है किसानों के उत्थान के लिए लगातार कार्य किए जा रहे हैं और यही कारण है कि देश में सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड यदि एक दिन में राशि किसानों के बैंक खातों में ट्रांसफ़र की गई है तो मध्य प्रदेश सरकार ने की है। वहीं कांग्रेस के आरोपों पर भी उन्होंने कहा है कि 10 दिन में मध्य प्रदेश में किसानों को कर्ज माफ नहीं हुआ था। कैमरा पर्सन भरत बुंदेला के साथ आकर्ष शर्मा, Bansal News, भोपाल।
और मंडीदीप से खबर मिल रही है।